नमस्कार, मैं हूं दिव्यांशु, आप देख रहे हैं Bihari news. दोस्तों, टीम इंडिया ने आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो सत्रह अक्टूबर से शुरू हो रहा है, उसके लिए पंद्रह सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है। चयनकर्ताओं के लिए ये काम जरूर काफी मुश्किलों से भरा रहा हो, क्योंकि इतने सारे खिलाड़ियों के रहते पंद्रह को चुनना कोई आसान बात नहीं है। विराट कोहली पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की कप्तानी करेंगे। हिटमैन रोहित शर्मा टीम के उपकप्तान होंगे। पंद्रह सदस्यीय टीम में दो विकेट कीपर को रखा गया है। दोनों ही बाएं हाथ के विध्वंसक बल्लेबाज हैं। एक का नाम है ऋषभ पंत और दूसरे हैं ईशान किशन। प्रतिभाशाली बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव भी हैं टीम में, जबकि श्रेयस अय्यर का पत्ता कट गया है। वहीं सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है रविचंद्रन अश्विन को लेकर। टीम इंडिया के दिग्गज ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन को पंद्रह सदस्यीय टीम में चुना गया है। आपको बता दें कि अश्विन दो हज़ार सत्रह के बाद से भारत के लिए सीमित ओवरों में नहीं खेले हैं। हाँ, टेस्ट में वो भारत की पहली पसंद है, इसलिए उनके चयन को लेकर खूब चर्चा हो रही। अश्विन करीब चार सालों के बाद टीम इंडिया की ब्लू जर्सी में दिखेंगे और फैंस के लिए भी ये रोमांच से भरा होगा। उनके अलावा चार और स्पिन गेंदबाजों को शामिल किया गया है। इनके नाम हैं रविंद्र जडेजा, राहुल चाहर, अक्षर पटेल और वरुण चक्रवर्ती। वहीं टीम में स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या का भी नाम है। टीम में तीन तेज गेंदबाजों को जगह मिली है। ये हैं जसप्रीत बुमराह, भुवनेश्वर कुमार और मोहम्मद शमी। अश्विन के चयन को लेकर भारतीय टीम के मुख्य चयनकर्ता चेतन शर्मा ने बयान जारी करते हुए कहा, वह I P L विश्व कप में अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। वह I P L विश्व कप में अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। फिंगर स्पिनर्स हमारे लिए अहम हैं। वाशिंगटन सुंदर की जगह एक ऑफ स्पिनर के रूप में उन्हें टीम में शामिल किया गया है। दरअसल टीम इंडिया के युवा ऑफ स्पिनर वाशिंगटन सुंदर को इंग्लैंड दौरे पर प्रैक्टिस मैच के दौरान उंगली में चोट लग गई थी, जिसके बाद वो इंग्लैंड सीरीज से बाहर हो गए थे। इतना ही नहीं, I P L दो हज़ार इक्कीस के दूसरे चरण में भी सुंदर उपलब्ध नहीं रहेंगे। यही कारण है कि टीम मैनेजमेंट ने सुंदर की जगह अश्विन को बतौर ऑफ स्पिनर टीम में चुना है। यू ए ई में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार इक्कीस के लिए पंद्रह सदस्यीय भारतीय टीम इस प्रकार है: विराट कोहली कप्तान, रोहित शर्मा उपकप्तान, के एल राहुल, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, राहुल चहर, रविचंद्रन अश्विन, अक्षर पटेल, वरुण चक्रवर्ती, जसप्रीत बुमराह, भुवनेश्वर कुमार और मोहम्मद शमी। इस बार team India T twenty champion बनती दिख रही है, क्योंकि भारत के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी भी टीम से जुड़ेंगे। जी हां, बी सी सी आई ने यह भी घोषणा की है कि आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में धोनी एज अ मेंटोर भारतीय टीम के साथ रहेंगे। जब से ये घोषणा हुई है तब से मानो सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाओं का सैलाब आ गया है। लोग वापस धोनी को टीम इंडिया में देखकर काफी उत्साहित और खुश हैं। तो इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप काफी दिलचस्प रहने वाला है। देखने वाली बात होगी कि भारत इस बार कैसा प्रदर्शन करती है, मगर उम्मीद उनसे बहुत है। गौरतलब है कि भारत अपना पहला मैच चौबीस अक्टूबर को चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान के खिलाफ खेलेगी। आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि धोनी के जुड़ने से आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया को कितना फायदा होगा। अभी के लिए इतना ही। क्रिकेट की खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। अभी दीजिए इजाजत, धन्यवाद।